बढ़ती ठंड में अगर बैंगन का भरता ना खाया तो फिर क्या बात है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sarika Swad Kitchen में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी बैंगन के भरते की बिल्कुल यूनिक स्टाइल की रेसिपी। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का ले लिया है बैंगन और इसमें मैंने सरसों का तेल लगा लिया है। ये सरसों का तेल मैंने थोड़ा सा गर्म कर लिया था और अब हम इस सरसों के तेल को इन टमाटरों में भी लगा लेंगे। तो आप चाहें तो ऐसे ही इसे भून सकते हैं, बट मैंने सरसों का तेल लगा के इसे भूना है, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा टेस्टी आता है। तो अब हम इसमें डालेंगे लहसुन की कलियां। तो लहसुन खाना और वो भी सर्दियों में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये गर्म करती हैं और शरीर को भी गर्म बनाए रखती हैं। तो लहसुन का सेवन ज़रूर करें और जो नहीं खाते हैं वो इसे स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो इस तरीके से अब हम लहसुन इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए बढ़िया तरीके से थोड़ा सा कट करते हुए इस तरीके से अब हम लहसुन इसमें डाल लेंगे। कम से कम मैंने छः से सात लहसुन इसी तरह से कट करते हुए बैंगन के बीच में से और इसे अच्छे से भर लिया है वन बाय वन करके, तो इसका फ्लेवर और बेहतरीन हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ये रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे गैस में अच्छे से भून सकते हैं। तो सबसे पहले हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और अब हम इस तरीके से इसे भूनना स्टार्ट करेंगे। अगर आपके पास गैस में भूनने का ऑप्शन है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं है तो आप चूल्हे में इसे भूनें, उसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी आता है। तो मेरे पास ऑप्शन नहीं था चूल्हे का, तो इसलिए मैंने इसे गैस में अच्छे से भून लिया है अलट पलट के। तो इसे भूनने में कम से कम आपको दस मिनट लग जाता है। तो हम हाई फ्लेम में भून रहे हैं। तो टमाटर तो बहुत जल्दी जल्दी भुन जाते हैं। ये देखिए हमने इन्हें पलट भी दिया है। थोड़ा सा बैंगन में हमें टाइम लगता है, तो इसे इस तरीके से अलट पलट के अच्छे से हमें इसे भून लेना है। ये देखिए टमाटर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं और ये भुन के अब ये देखिए हम इसे पलट लेंगे। तो ये अच्छे से पूरे तरीके से भुन चुका है चारों तरफ से। अब हम इसे ये देखिए तो अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से दूसरा टमाटर भी अच्छे से भुन चुका है और उसे भी मैं देखिए अब निकालूंगी।
अब हम सीधे गैस की फ्लेम में बैंगन को अच्छे से भून लेंगे क्योंकि ये रह गया था। और ये देखिए हो गया है बढ़िया तरीके से। अब हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से चारों तरफ से ये भुन गया है। तो इसे हमने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे हम कम से कम दस मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे। तब तक मैंने प्याज कट कर लिया है। ये दो मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और अब मैं हरी मिर्ची काट रही हूँ। आप हरी मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आप तीखा पसंद करते हैं आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने इसे कट करके रख लिया है। और अब दस मिनट हो चुके हैं। तो मैंने इस तरीके से एक बर्तन ले लिया है। और सबसे पहले ये थोड़ा सा गर्म ज़रूर है बट ज़्यादा गर्म नहीं है। तो इस तरीके से हम सारा छिलका निकाल लेंगे दोनों टमाटरों का और अच्छे से इसे साफ़ कर लेंगे। और अब हम टमाटर मैश कर लेंगे जब तक हमारा बैंगन और थोड़ा ठंडा हो जाए। तो इस तरीके से इसे कट करते हुए, क्योंकि मैंने इसे ज़्यादा डीप नहीं भुना है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से थोड़ा सा इसका फ्लेवर थोड़ा सा खट्टा आए, तो इस तरीके से मैंने मैश कर लिया है। अब इसी तरीके से बैंगन को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है, इसका ऊपर का सिरा निकाल लिया है। ये देखिए अभी भी गर्म है और अच्छी इसमें से ये देखिए भाप निकल रही है। तो अब हम इसे भी अच्छे से मैश कर लेंगे टमाटरों के साथ। और अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मैश करते हुए ये देखिए मिक्स कर लेंगे अच्छे से दबा दबा के। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गया है, सिर्फ दो मिनट में ही ये हो गया है बढ़िया तरीके से। अब इसमें हम हरी मिर्चियाँ और प्याज ऐड करेंगे। और आप प्याज अपने अकॉर्डिंग जैसा आपको पसंद है वैसा काट सकते हैं। नमक हम डालेंगे स्वाद अनुसार। यहाँ मैंने सफ़ेद नमक यूज़ किया है, आप चाहे तो काला नमक भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डाला है, जो हमने सबसे पहले यूज़ किया था वही मस्टर्ड ऑयल है ये। ये इसके फ्लेवर को बहुत बेहतरीन और सौंधा सौंधा सा बना देता है। तो आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं या रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, मगर सरसों के तेल का स्वाद ही बहुत अलग रहता है। तो इस तरीके से मैंने इसे डाल लिया है। और अब इसमें मैंने एक बॉयल पोटैटो मिक्स किया है, अच्छे से मैंने इसे हाथ से मैश कर लिया था। अब अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए, अच्छे से हम इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से हमारा भरता बिल्कुल रेडी हो चुका है। बहुत ही टेस्टी, यम्मी और बहुत ही सिंपल। जब भी आपका मन करे सब्जी ना खाने का या कोई भी ऐसी चीज़, तो आप इसे झटपट बनाकर घर में खा सकते हैं। बिल्कुल रेडी है ये आप सर्व करने के लिए गरम-गरम चपाती के साथ, पराठे या पूड़ी के साथ, जिसके साथ आपका मन करे इसे सर्व करें। और ये मेरी बिल्कुल सिंपल टेस्टी भरते की रेसिपी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी, तो इसे और भी शेयर करें और भी मेरे वीडियोस देखते रहें। Thank you, keep watching.